हाय फ्रेंड्स, मैं हूं yash. Welcome back to my channel. और सुनाइए दोस्तों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है आप सब भी स्वस्थ और मस्त होंगे। तो देखिए बच्चों, आज मैं आपके लिए बना रही हूँ ये वेजिटेबल pulao. अगर मम्मी पापा या भाई, बड़े भाई बहन कहीं बाहर गए हुए हैं तो आप इजीली घर पे अपने आप बना के खा सकते हैं। तो चलिए, इसके लिए हमें चाहिए, ये देखिए दो बड़ी प्याज है जो मैंने मीडियम साइज़ की चॉप कर ली हैं, ये देखिए। और दो हाइब्रिड टमाटर है, एक मीडियम साइज़ का आलू है और थोड़े से चार पांच लहसुन की कलियाँ, इनको भी मैंने चॉप कर लिया है। और आप आलू का छिलका चाहे तो उतार भी सकते हैं, मैंने उतारा नहीं है क्योंकि ये हमारी हेल्थ के लिए अच्छा होता है, इसलिए मैंने उतारा नहीं है। तो चलिए अब हम गैस मैंने जला ली, ऊपर से हम अब कुकर रख लेंगे। इसके अंदर हमें चाहिए एक बड़ा चमचा तेल। आप चाहें तो चमचे से नाप के भी ले सकते हैं, मगर मैं जो है बॉटल से ही मैं इतने दिनों से खाना बनाती रहती हूँ तो मुझे अंदाज़ा है कि एक बड़ा चमचा ऑयल हो गया है। तो देखिए तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम मैं इसमें डाल रही हूँ लहसुन। लहसुन को हल्का हल्का सा पहले मैं स्वेट कर लूँगी। दोस्तों मेरी आवाज़ थोड़ी आपको अलग सी लग रही है, मुझे थोड़ा सा जुकाम हो रहा है, उसकी वजह से मेरी आवाज़ थोड़ी भारी भारी सी हो रही है। तो देखिए मैंने लहसुन सौते कर लिया है, तो उसको थोड़ा सा मैनेज कर लेना दोस्तों आप। तो अब मैंने ये डाल रही हूँ, देखिए प्याज डालनी है। अब हम हमारे को इस स्टेज पे जो है लहसुन हमारा स्वेट हो चुका है। देखिए उलट पुलट करते हुए हम प्याज को भी लाइट पिंक कलर का भून लेंगे। ये देखिए ये लाइट पिंक कलर होने तक हमें भूनना है। ये देखिए लाइट पिंक कलर हो गया। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। टमाटर भी ये देखिए टमाटरों को भी उलट पुलट करते हुए अच्छी तरह से पका लेंगे इसी के अंदर प्याज लहसुन के साथ में। ये देखिए ये मैंने पका लिए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे, ये देखिए दो बड़े चम्मच, दो बड़े चम्मच, ये मेरी चम्मच जो छोटी है जो मसाले में आती है, आप अपने हिसाब से लीजिएगा। दो चम्मच मैंने नमक ऐड किया, एक चम्मच मिर्च ऐड कर रही हूँ और आधी चम्मच जो है हल्दी ऐड कर रही हूँ मैं इसके अंदर। और एक पाउच में ऐड कर रही हूँ मैगी मसाला, ठीक है ना। अगर आपको अच्छा लगता हो तो आप ऐड करना, अगर आपको मैगी मसाला पसंद ना हो तो आप इसको अवॉइड भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो हम इसको अच्छी तरह से मसाले में एक आध मिनट के लिए भून लेंगे मसाले के साथ में। ये देखिए ऐसे उलट पुलट करके चलाएंगे और इसको हम भून लेंगे। ये देखिए, और जब तक ये गल ना जाए हमें तब तक भूनना है। अब हम इसमें ऐड कर रही हूँ, ये देखिए आलू है हमारे बारीक चॉप किए हुए, आलू को ऐड कर रही हूँ। ये देखिए, और आपको भी ऐसे ही ऐड करके थोड़ा सा आलू मसाले के साथ एक दो मिनट के लिए आपको भून लेने हैं। ये देखिए, ये देखिए उलट पुलट के आलू को भून लेंगे तो उसके ऊपर मसाले में भी अच्छी तरह से ऐड हो जाएंगे। ये मैंने ऐड कर लिया। अब हम ऐड कर लेंगे इसमें ये डेढ़ गिलास चावल है और ये भिगोए हुए चावल नहीं हैं फ्रेंड्स, साथ के साथ धोए हुए चावल हैं, तो हम इनको ऐड कर लेंगे। ये देखिए ऐसे करके धीरे से मैंने ऐड कर लिया। और इसमें डेढ़ गिलास में हमें तीन गिलास पानी यूज़ करना है, डेढ़ गिलास चावलों में।
इस बात का हमें ध्यान रखना है। देखिए जिस गिलास से हमें चावल नापने हैं ना दोस्तों, उसी गिलास से ही हमें पानी भी लेना है, ठीक है ना। तो ये मैं तीन गिलास पानी इसमें ऐड कर दे रही हूँ। ये देखिए, आपको भी ऐसे ही ऐड कर लेना है। और इस स्टेज पे आप चाहें तो नमक चाख भी सकते हैं कि हमारे चावल कैसे बनेंगे। थोड़ा सा चम्मच में पानी लेके आप चाखिए, पानी जो है थोड़ा सा नमकीन सा लगे तो चावलों में नमक एकदम परफेक्ट होता है। ये मैं आपको टिप दे रही हूँ एक, क्योंकि बच्चे कई बार ये सोचते हैं ना कि पता नहीं नमक कम तो नहीं हो जाएगा, तेज़ तो नहीं हो जाएगा, इसके लिए आप चाख सकते हैं। पानी नमकीन है तो ठीक बनते हैं, एकदम स्वाद ठीक होता है। और इन्हें हमें पहले तेज़ गैस के ऊपर जब इसमें प्रेशर बन जाए तो हमें दस मिनट के लिए कुक करना है। देखिए दस मिनट हो चुके हैं और ये प्रेशर भी अपने आप ही ख़त्म हो चुका है। तो हम अब इसके चावलों को प्लेटिंग कर लेते हैं। ये देखिए, और एकदम खिले खिले चावल बने। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, अभी बहुत गर्म है। ये देखिए, और एकदम बढ़िया परफेक्ट बने हैं आपके, ना कच्चे रहेंगे ज़्यादा ना भी ओवर कुक होंगे। तो चलिए अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। ये देखिए, बस बच्चों में पार्टी आ रहा है ना आपके मुंह में भी पानी, तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा मेरे तरीके से बनाए हुए, फिर मुझे बताइएगा कमेंट करके आपको कैसे लगे हैं। ये देखिए प्लेटिंग कर लेने। ये देखिए, आप चाहें तो और भी वेजिटेबल्स वगैरह आपके पास पड़ी हैं तो वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अभी हमारे पास फ़िलहाल नहीं थे, आलू ही पड़े थे, मैंने वही ऐड किया। और ऊपर से हम लगाएंगे ये गाय के देसी घी का तड़का, तो आपको भी ऐसे ही देसी घी का ऊपर से डाल लेना है। और ये देसी घी जो है बहुत ही हमारी वेल हेल्थ के लिए बेनिफिट करता है। तो ये देखिए तैयार है दोस्तों। ये देखिए वेजिटेबल pulao हमारा। ये देखिए इसमें अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए उलट पुलट करके इसमें वेजिटेबल pulao के अंदर। तो लीजिए दोस्तों तैयार है। इसको चाहे आप वेजिटेबल pulao कह लीजिए, pilechawal कह लीजिए, कुछ भी कह सकते हैं दोस्तों। अगर ये वीडियो मेरी आपको अच्छी लगी हो दोस्तों तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आप मेरी वीडियो देखते हो और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना भूल जाते हो आप, तो इस बात का ध्यान ज़रूर रखना। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।